ऑनलाइन कक्षा में स्वागत। आज हम तृतीय अंक के तीसरे श्लोक का अध्ययन करेंगे। Abhigyanshakuntlam के तृतीय अंक में तीसरे श्लोक का अध्ययन करेंगे। तृतीय अंक में हम कुछ महत्वपूर्ण श्लोकों को देखेंगे। यहाँ पर राजा शकुंतला को प्राप्त करना कठिन है, ऐसा वो मन में सोचता है, क्योंकि वह महर्षि कण्व के संरक्षण में होने से पराधीन है। उसे कण्व की आज्ञा के बिना प्राप्त करना असंभव है। यदि मैं बलपूर्वक उसे आश्रम में ले जाता हूँ तो ऐसी चेष्टा करने से ऋषि शाप दे सकते हैं, जिससे मेरा अनिष्ट होगा ही होगा। ये सब क्या है, दुष्यंत सोचता है। इस तरह मुझे शकुंतला के विषय में नहीं सोचना चाहिए, परंतु न जाने क्यों मेरा मन उस पर आसक्त है। काम की पीड़ा, काम पीड़ा का अभिनय करते हुए राजा दुष्यंत कहता है, भगवान कामदेव, विश्वास योग्य भी आप और चंद्रमा दोनों के द्वारा कामी जनों का जो समूह है वो अत्यधिक प्रताड़ित किया जाता है। क्यों किया जाता है, यही देखिएगा इस श्लोक में। तव कुसुम शरत्वं शीतरश्मित्व इंदो द्वयम इदम अयथार्थम दृश्यते मद्विदेषु विसृजति हिमगर्भेरग्नि इंदु मयूखे स त्वम अपि कुसुम बाणान वज्रसारी करोषि। राजा दुष्यंत कहता है कि <clears throat> तव कुसुम शरत्वम, यानी कि तुम्हारा कुसुम शरत्वम पुष्प सहायक होना, किसके विषय में कहता है, उस कामदेव के विषय में कहता है कि तव कुसुम शरत्वम तुम्हारा पुष्प सहायक होना और इंदो शीत रश्मित्वम और चंद्रमा का शीतल किरणों वाला होना, इदम द्वयम अपि ये दोनों ही मद्विदेशु मुझ जैसे कामी काम से पीड़ित विरहियों विरह विरहियों के लिए अयथार्थम दृश्यते असत्य ही दिखाई देता है। इंदु हिमगर्भे मयूखे, इंदु यानी कि चंद्रमा, हिमगर्भे मयूखे तुषार से युक्त किरणों से अग्निम विसृजति अग्नि की अग्नि की वर्षा करता है, और त्वम अपि और तुम भी क्या है, कुसुम बाणान पुष्पवाणों को वज्रसारी करोशी वज्र के समान कठोर बना लेते हो। तो यहाँ पर राजा दुष्यंत कहता है कि तुम्हारा पुष्प सहायक होना, कामदेव के लिए कहता है कि तुम्हारा पुष्प सहायक होना और चंद्रमा का शीतल किरणों वाला होना, ये दोनों ही बातें मुझ जैसे काम पीड़ित विरहियों के लिए विषय में असत्य दिखाई देती हैं, क्योंकि चंद्रमा तो तुषारपूर्ण किरणों से अग्नि की वर्षा करता है और तुम भी पुष्प शरों से को वज्र के तुल्य कठोर बना देते हो। विरह से संतप्त होने के कारण राजा दुष्यंत चंद्रमा की शीतल किरणों में अग्नि का संताप अनुभव करने लगता है और कामदेव के पुष्पबाण भी उसे वज्र के तुल्य कठोर लगते हैं। इसलिए वह इन दोनों चंद्रमा और कामदेव को अयथार्थ बताता है। वस्तुतः संयोग अवस्था में चंद्रमा की किरणें शीतल एवं ताप हारक लगती हैं और कामदेव के फूलों के कोमल बाण सुखकारी होते हैं, परंतु वियोग वियोग अवस्था में ये विपरीत बन जाते हैं और इनसे विरही जनों की दशा और भी बुरी बन जाती है। धन्यवाद।